Ayurved samadhan को आप लोग आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, सर्दियों में रोजाना पचास ग्राम चना खाना शरीर के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी है। आयुर्वेद में माना गया है कि चना और चने की दाल दोनों सेवन करने से शरीर स्वस्थ रहता है। चना खाने से अनेक रोगों की चिकित्सा हो जाती है। इसमें कार्बोहाइड्रेट होते हैं, विटामिन, नमी, चिकनाई, रेशे, कैल्शियम, आयरन और विटामिन पाए जाते हैं। चने को गरीबों का बादाम कहते हैं क्योंकि ये सस्ता होता है, लेकिन इसी सस्ती चीज़ में बड़ी से बड़ी बीमारियों की लड़ने की क्षमता होती है। आज के वीडियो में हम आपको चना, चने की दाल, भुने चने, चना भिगोकर खाने के फायदे सभी के बारे में विस्तार से बता रहे हैं। और हाँ, ये भी आपको बता रहे हैं कि सर्दियों में विशेष रूप से खाने से आपको क्या क्या फायदा मिलेगा। चने के सेवन से दोस्तों सुंदरता बढ़ती है, साथ ही दिमाग भी तेज होता है। मोटापा घटाने के लिए आप रोजाना नाश्ते में चने लें। अंकुरित चना तीन साल तक खाते रहने से कुष्ठ रोग में लाभ होता है। गर्भवती महिला को उल्टी हो तो भुने हुए चने का सत्तू पिलाएं। चना पाचन शक्ति को संतुलित और दिमागी शक्ति को बढ़ाता है। चने से खून साफ होता है, त्वचा निखरती है। सर्दियों में चने के आटे का हलवा कुछ दिनों तक नियमित रूप से सेवन करने से ये हलवा वात से होने वाले रोगों में और अस्थमा में बहुत फायदा पहुंचाता है। रात को चने की दाल भिगो दें, सुबह पीसकर चीनी व पानी मिलाकर पिएं। इससे मानसिक तनाव और उन्माद की जो स्थिति है उसमें आपको राहत मिलेगी। पचास ग्राम चने उबालकर मसल लें। इस पानी को गुनगुना सा गरम गरम सा पिएं। आप एक महीने तक अगर ऐसा सेवन करेंगे तो जो जलोदर की समस्या है वो बिल्कुल दूर हो जाएगी। चने के आटे की नमक रहित रोटी चालीस से साठ दिनों तक खाने से त्वचा संबंधित बीमारियां जैसे दाद, खाज, खुजली ये सब दूर हो जाती हैं और भविष्य में भी नहीं होती हैं। भुने हुए चने रात में सोते समय चबाकर गर्म दूध पीने से सांस नली के जो रोग हैं, कफ जैसे रोग बिल्कुल दूर हो जाएंगे। पच्चीस ग्राम काले चने रात में भिगोकर सुबह खाली पेट सेवन करने से डायबिटीज दूर हो जाती है। यदि समान मात्रा में जौ चने की रोटी भी खाई जाए तो भी आपको डायबिटीज में फायदा मिलता है। चने को रात को पानी में भिगो दें, उसके बाद चना निकालकर पानी को पी जाएं। शहद मिलाकर पीने से भी किन्हीं भी कारणों से जो नपुंसकता आ गई है वो दूर हो जाएगी। हिचकी की अगर समस्या है और हिचकी ज़्यादा परेशान कर रही है तो चने के जो सूखे पत्ते हैं उनको जलाकर उनका थोड़ा धुआं है उसका सेवन करेंगे तो आपको बिल्कुल हिचकी की समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों, पीलिया में चने की दाल लगभग सौ ग्राम लेकर दो गिलास जल में भिगोकर उसके बाद दाल को पानी में से निकालकर सौ ग्राम गुड़ मिलाकर चार पाँच दिन तक आप खाएंगे तो आपको राहत मिलेगी। देसी काले चने पच्चीस से तीस ग्राम लेकर उनमें दस ग्राम त्रिफला चूर्ण मिला लें। चने को कुछ घंटों के लिए भिगो दें। उसके बाद चने को किसी कपड़े में बांधकर अंकुरित कर लें। सुबह नाश्ते के रूप में इन्हें खूब चबा चबा कर खाएं।
बुखार में ज़्यादा पसीना आता है तो भुने चने को पीसकर अजवाइन और बच का चूर्ण मिलाकर मालिश करनी चाहिए। चीनी के बर्तन में रात को चने भिगोकर रख दें, सुबह उठकर खूब चबा चबा कर खाएं। इसके लगातार सेवन करने से वीर्य में बढ़ोतरी होती है, पुरुषों की कमजोरी से जुड़ी समस्याएं खत्म हो जाती हैं। भीगे हुए चने खाकर दूध पीते रहने से वीर्य का पतलापन दूर हो जाता है। दस ग्राम चने की भीगी दाल और दस ग्राम शक्कर दोनों मिलाकर चालीस दिनों तक खाने से धातु पुष्ट हो जाती है। गर्म चने रुमाल या किसी साफ कपड़े पर बांधकर सूंघने से जुकाम ठीक हो जाता है। बार बार पेशाब जाने की समस्या है और ऐसी बीमारी में आप क्या करेंगे, भुने हुए चनों का सेवन करिए। गुड़ व चना खाने से भी मूत्र संबंधित समस्या से राहत मिलती है। रोजाना भुने चनों के सेवन से बवासीर ठीक हो जाता है। दोस्तों, Ayurved samadhan जीवन जीने की एक पद्धति है जिसमें बताए गए nuskhe वैद्यों की राय के मुताबिक होते हैं। जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कीजिए Ayurved samadhan, क्योंकि Ayurved samadhan है हर रोग का निदान।